सो हे नमस्कार दोस्तों कैसे हो आप सभी आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूँ कि आप अपने मुबाइल से ही किसी भी चीज की मेजर्मेंट कैसे लग सकते हैं वो भी बिल्कुल एकड़म एक्ड़म एकुरेट अगर आप सभी को किसी भी ब्लॉक या कि किसी भी चीज की measurement लेनी होती है तो उसके लिए आप सभी को कुछ इस तरह का measurement टेप required रहता है जिससे आप उसके actual size का पता लगा सकते हैं अगर आप सभी के पास अभी कोई measurement टेप नहीं है फिर भी आप अपने mobile का इस्तिमाल करके बड़ी ही आसाने से उस चीज को measure कर सकते हैं वो भी अपने mobile से ही तो इस वीडियो को आप पूरा end तक देखेगा इस वीडियो में मैं आप सभी को उसके बारे में बताऊंगा कि कैसे आप अपने mobile का इस्तेमाल करके किसी भी चीज को नाप सकते हैं तो चलिए आज की इस वीडियो को सुरुआत करने से पहले मेरा नाम चानल लीजिए मेरा नाम है आसिस और आप सभी का में स्वागत करता हूं अपने यूटूब चैनल आसिस गो टेकी में अगर आप इस चैनल पर नए रहेंगे और इसी तरह के इंट्रेस्टिंग वीडियो देखना पसंद करेंगे तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके पाजू में जो बैल आगन दीख रहा है उसे भी प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन आप सभी को मिल सके तो इचलिए अब देख लेते हैं कि आप अपने मुबाइल से किसी भी चीज की मेजरमेंट कैसे ले सकते हैं अपने मुबाइल से मेजर मेजरमेंट एप और जैसी सबसे पहली एप्लिकेशन आएगी उसको आप डाउनलोड कर सकते हैं यहां पर आप सभी को बहुत सारी एप्लिकेशन मिल सकती है इसके उपर से आप अपने पसंद से कोई भी एप्लिकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं तो मैं यहां पर आप सभी क कुछ इस तरह से इंटरफेस आयेगा यहां से आप सभी को एकजिट करने के बाद आप सभी को यहां पर आलाव करते न है सारे चीज़े अलाव अलाव करनने यह आपको कुछ प्लान दिखा रहा है कि इस तरह से आप मैज़रमेंड ले करने के बाद आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से बता रहा है कि आप जो भी चीज का मेजर्मिंट लेना चाहते हैं उसकी clarity एकदम साफ जगह पर रहना चाहिए ताकि उसके ऊपर अच्छे तरह से यह focus कर पाए focus करने के बाद आप सभी को simply यहाँ से इसके skip कर देना है skip करने के बाद आप सभी को यहाँ पर start कर लेना है start करने आपने किसी भी चीज का फोटो निकाल के रखाया और आप चाहते हैं कि उसके measurement आप लेना चाहते हैं तो यहाँ पर folder वही आपको सभी को मिल जाता है मुझे अभी direct live location मुझे भी direct live location के उपर किसी भी camera चाहते हैं आपको किसी भी चीज का measurement लेना है तो इसके उपर आप सभी को आपका camera angle रख देना है जैसी आप camera angle लखेंगे यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से target कर रहा है उस चीज को देखिए इस तरह से इसने target कर लिए है अभी आप सभी को measurement लेने के लिए इसके उपर आप सभी को यहाँ पर पहला icon जो दीख रहा है बीच वाला इसके उपर इस icon को लाना है और यहाँ पर tap कर देना है जैसे आप tap करेंगे यहाँ से select हो जाएगा और आप सभी को अभी दूसरे वाले icon के उपर क्लिक कर देना है जहां तक आपको इसका measurement लेना है तो इसके उपर जैसे मैं क्लिक करता हूँ यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका जो measurement size बता जा रहा है 35 मिटर का size बता जा रहा है तो इस तरह से आप accurately किस अपने mobile से ही किसी भी चीज की measurement ले सकते हैं तो दोस्तों में उमीद करता हूँ आप सभी अभी समझ गए रहेंगे कि आप उनमें mobile से किसी भी चीज की measurement किस तरह से ले सकते हैं अगर यह वीडियो आप सभी को पसंद आई करेंगी तो इस वीडियो को लाइक करें हमारे चैनल पर नह रहेंगे तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बाजू में चुब बैल आइकन है इसे भी प्रेस कर लें ताकि आने वाली वीडियो के नोटिफिकेस्ट आप सभी को हमारे चैनल के मिल सके तो चलिए मिलते हैं